जोहार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं। भारतीय रेलवे ने प्रवासी मजदूरों के लिए आगामी दस दिनों तक छब्बीस सौ स्पेशल ट्रेनों का परिचालन करेगा, जिसमें छत्तीस लाख यात्री सफर कर पाएंगे। भारतीय रेलवे के चेयरमैन विनोद कुमार यादव ने कहा कि जून से दो सौ और स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया गया है। उन्होंने कहा कि शिकायत थी कि श्रमिक भाई टिकट बुकिंग नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए टिकट काउंटर खोलने का फैसला किया गया है। चेयरमैन यादव ने कहा कि प्रवासी श्रमिकों के लिए जो ट्रेनें चलाई जा रही है वे राज्य सरकार के समन्वय के साथ चलाई जा रही है। अगर जरूरत पड़ी तो दस दिन के बाद भी ट्रेन शेड्यूल की जाएगी। उन्होंने कहा कि पिछले चार दिनों में दो सौ साठ स्पेशल ट्रेन चली है और आज तक छब्बीस लाख लोग सफर कर चुके। उन्होंने यह भी कहा कि और किसी भी स्टेशन पर ज़्यादा संख्या में प्रवासी अपने घर जाना चाहते हैं तो उनके लिए भी ट्रेन सेवा उपलब्ध कराई जाएगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार फिलहाल मौसम सामान्य है। आज का तापमान सैंतीस डिग्री तक दर्ज किया जा सकता है। हालांकि धूल भरी हवा चलने का संकेत है। सरकारी स्कूलों में पैंतीस लाख बच्चों के बीच किताबें बांटने का दिया गया निर्देश। जे सी ई आर टी ने राज्य भर में सरकारी स्कूलों में किताबें बांटने को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिया है। सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र भेज दिया गया है, जिसमें कक्षा दूसरी से लेकर आठवीं व नौवीं और दसवीं की कक्षा की छात्राओं को किताबें दी जाएगी। जानकारी के अनुसार कक्षा एक और कक्षा छः में नामांकन नहीं हुआ है, इसलिए इन दोनों कक्षाओं की किताबें विद्यालय में रखने को कहा गया है। नामांकन के बाद बच्चों को किताब दी जाएगी। झारखंड में आज बीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो कोडरमा से ग्यारह, सिमडेगा से चार, जमशेदपुर से तीन और रांची से दो हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या तीन सौ तीस से बढ़कर तीन सौ पचास हो गई, जबकि एक सौ इकतालीस लोग स्वस्थ हुए और चार की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ तेईस है, जबकि चौवन हज़ार तीन सौ पचासी लोग स्वस्थ हुए और अड़तीस सौ अड़सठ की मृत्यु हो गई। बाबा देवघर में पंचानवे लाख रुपए से किया जाएगा मंदिर का सौंदर्यकरण। बाबा देवघर में श्रावणी मेला से पहले मंदिर का सौंदर्यकरण किया जाएगा। मंदिर के बाहर और अंदर व्यवस्था को दुरुस्त करने को लेकर रोड मैप तैयार कर लिया गया है। मंदिर प्रशासन के निर्देश पर मंदिर परिसर का भ्रमण कर पानी, बिजली, फुट ओवरब्रिज का जायजा लिया गया और टीम द्वारा नौ भागों में काम किए जाने का फैसला हुआ, जिसमें नब्बे से पंचानवे लाख रुपए तक का खर्च आने का अनुमान है। बाबूलाल मरांडी ने बांटा भोजन। झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री और भाजपा के विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की ओर से संचालित आहार केंद्र में पहुंचकर गरीबों के बीच भोजन का वितरण किया। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि देश में कभी भी विपदा आई है तो विद्यार्थियों ने डटकर मुकाबला किया है। उन्होंने कहा, हमें और मेहनत करनी है। लॉकडाउन में गरीबों, मजदूरों, जरूरतमंद तक भोजन राशन पहुंचाना ही राष्ट्र की सच्ची सेवा है।
गुमला जिला में ईद और लॉकडाउन को लेकर शांति समिति की बैठक। गुमला जिला के भरनो प्रखंड के थाना परिसर में ईद और लॉकडाउन को लेकर शांति समिति की बैठक हुई। गुमला बी डी ओ विशाल कुमार एवं थानेदार की संयुक्त अध्यक्षता में हुई बैठक में राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि एवं सभी समुदाय के लोग भी सम्मिलित थे। सभी लोगों ने कहा कि इस महामारी से बचने के लिए एहतियात बरतें। मैट्रिक व इंटर कॉपियों का मूल्यांकन ईद बाद। मैट्रिक व इंटर कॉपियों का मूल्यांकन कार्य सरकार से अनुमति मिलने के बाद अब ईद बाद शुरू कर दी जाएगी। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अरविंद प्रसाद सिन्हा ने कहा कि मैट्रिक व इंटर का रिजल्ट उत्तर पुस्तिका की जांच शुरू होने के एक माह बाद जारी हो जाने की संभावना है। मूल्यांकन केंद्रों पर परीक्षकों की बायोमेट्रिक की उपस्थिति अनिवार्य नहीं होगी तथा सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन नहीं हो सके उन केंद्रों में बदलाव किया जाएगा ताकि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो सके। राज्य में पाँच हज़ार टेस्ट प्रतिदिन करने का लक्ष्य। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन कुलकर्णी ने कहा कि राज्य में पाँच हज़ार टेस्ट करने के लक्ष्य के साथ काम किया जा रहा है। वर्तमान में एक दिन में इक्कीस सौ से बाईस सौ टेस्ट हो पा रहा है। उन्होंने कहा कि विभाग द्वारा तीन नए मेडिकल में टेस्ट शुरू करने के लिए मशीन का ऑर्डर दे दिया गया है। मशीन आने पर दुमका, पलामू और हजारीबाग में भी टेस्ट शुरू हो जाएंगे। आंध्र प्रदेश और अलीगढ़ से झारखंड पहुंचे अट्ठाईस सौ श्रमिक। लॉकडाउन में फंसे श्रमिकों का झारखंड लौटने का सिलसिला लगातार जारी है। आंध्र प्रदेश के चित्तूर से सत्रह सौ छियानवे श्रमिक पलामू के डाल्टनगंज स्टेशन पहुंचे, जबकि अलीगढ़ से झारखंड के स्टूडेंट को लेकर ट्रेन कोडरमा स्टेशन पहुंची। सभी का स्क्रीनिंग किया गया। उसके बाद पानी और नाश्ता के पैकेट देकर बसों के माध्यम से उनके गंतव्य जिलों तक भेजा गया। ग्रामीण इलाके में पानी रोको अभियान जुलाई से शुरू। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि ग्रामीण इलाकों में पानी रोको अभियान के साथ साथ पौधारोपण कार्यक्रम भी जुलाई माह से शुरू कर दिया जाएगा। बारिश के पानी को मेड़ बनाकर रोकने का कार्य किया जाएगा, जिससे बारिश का पानी बहकर बर्बाद न हो सके। मंत्री ने बताया कि इसके साथ ही पौधारोपण कार्यक्रम भी शुरू होगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फलदार वृक्ष लगाए जाएंगे। उन्होंने कहा कि सभी कार्य प्रवासी मजदूरों को दिया जाएगा। गढ़वा के क्वारंटीन सेंटर में हंगामा। गढ़वा जिला में लगातार संक्रमण अपना पैर फैलाते जा रहा है, तो वहीं क्वारंटीन सेंटर में मजदूरों की व्यवस्था भी नहीं दी जा रही है। यह गढ़वा जिला के लिए दूसरा हंगामा है जो कि मजदूरों ने नाराज होकर किया। मजदूरों का कहना है कि सेंटर में कोई भी व्यवस्था नहीं दिया जा रहा है। मजदूरों ने विरोध करते हुए क्वारंटीन सेंटर से भाग खड़े हुए। झारखंड सचिवालय में कामकाज शुरू। लॉकडाउन चार पॉइंट ज़ीरो में मिले छूट से लगभग सभी काम शुरू होने लगे हैं। नेपाल हाउस स्थित सचिवालय में भी अब कामकाज धीरे धीरे शुरू होने लगा है। सचिवालय में स्थित स्वास्थ्य विभाग, जल विभाग, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग, उच्च शिक्षा विभाग आदि हैं। यहाँ फिलहाल सरकारी कर्मचारी ही आते हैं। सभी का गेट पर थर्मल स्क्रीनिंग करने के बाद हाथ को सैनिटाइज किया जाता है।
पलामू जिला बना संक्रमण मुक्त। पलामू जिला को संक्रमण के खिलाफ चल रही जंग में जीत हासिल हुई है। पलामू से पंद्रह पॉजिटिव पाए गए थे, जिनका रिपोर्ट निगेटिव आया है। पलामू के उपायुक्त डॉक्टर संतनु कुमार अग्रहरी ने संक्रमित मरीजों के स्वस्थ होने पर चिकित्सकों, स्वास्थ्यकर्मियों व प्रशासन की टीम को बधाई दी है। इस तरह फिलहाल पलामू जिला संक्रमण मुक्त बना। रांची क्वारंटाइन सेंटर में मिल रहा है पौष्टिक आहार। झारखंड सरकार की ओर से महामारी के संक्रमण को रोकने के लिए बहुत ही अच्छे प्रयास किए जा रहे हैं। रांची क्वारंटाइन सेंटर में इम्यूनिटी पर विशेष ध्यान दी जा रही है। सरकार प्रवासियों को रोजाना पौष्टिक आहार दे रही है, जिससे लोगों का रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ सके। झारखंड के पाँच सौ मजदूर महाराष्ट्र के सतार स्टेशन पर सोने को विवश। महाराष्ट्र के सतार स्टेशन पर ट्रेन पकड़ने आए मजदूर ट्रेन रद्द होने के कारण स्टेशन पर सोने को विवश हैं। सूचना के अनुसार शनिवार को इन मजदूरों की ट्रेन रेलवे स्टेशन से थी। इस कारण सभी अपने बच्चे व परिजनों के साथ स्टेशन ट्रेन पकड़ने पहुंचे थे। स्टेशन आने के बाद उन्हें सूचना मिला कि ट्रेन रद्द हो गई है। मजदूरों द्वारा विरोध प्रदर्शन करने पर पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया तो पुलिस से बचकर कुछ मजदूर अपने किराए के मकान में पहुंचे। मकान मालिक ने भी घर में नहीं घुसने दिया। झारखंड हाई कोर्ट में सूचना आयुक्त की नियुक्तियों को लेकर मामला दायर। झारखंड हाई कोर्ट में प्रार्थी राजकुमार की ओर से राज्य सूचना आयोग में सूचना आयुक्तों के रिक्त पदों पर नियुक्ति को लेकर अवमानना का मामला दायर किया गया है। ई फाइलिंग से मामला दायर करते हुए शीघ्र सुनवाई करने का भी आग्रह किया गया है। प्रार्थी ने बताया कि एक सूचना आयुक्त कार्य कर रहे थे, पर इनका कार्यकाल समाप्त हो गया है। अब सूचना आयोग पूरी तरह से खाली हो गया है, जिससे लंबित मामलों की सुनवाई नहीं हो पा रही है। धनबाद माइंस में हादसा। धनबाद सेल चास नाला कोलियरी के डीप माइंस में दुर्घटना हो गई, जिसमें ठेका मजदूर सह सुपरवाइजर सहित छह मजदूर के कोयले के चास में दबे होने की बात कही जा रही है। यह घटना शुक्रवार करीब आठ बजे की है। चाल्स में दबे मजदूरों को निकालने का काम जारी है। घटनास्थल पर सेल अधिकारी व कर्मचारी भी पहुंचे। बोकारो में मनरेगा का कार्य रफ्तार पर, एक हजार प्रवासी मजदूरों को मिला काम। बोकारो जिला के गोमिया प्रखंड में मनरेगा कार्य में तेजी आई है। मनरेगा के तहत लगभग पाँच हजार मजदूर को काम मिला है, जिसमें लगभग एक हजार प्रवासी मजदूर भी हैं। जानकारी के अनुसार सभी प्रवासी मजदूर गोमिया प्रखंड के पंचायत के हैं। इन सभी पंचायतों में मनरेगा के तहत डोभा, आम बागवानी, मेड़बंद आदि कार्य चल रहे हैं। दुमका जिला की वर्तमान व पूर्व दोनों डी ई ओ पर कार्रवाई तय। दुमका जिला के प्रोजेक्ट बालिका उच्च विद्यालय काठीकुंड में पदस्थित लिपिक मनोज कुमार शाह की नियुक्ति मामला में तत्कालीन जिला शिक्षा पदाधिकारी धर्मदेव राय और वर्तमान जिला शिक्षा पदाधिकारी पूनम कुमारी के ऊपर गाज गिरना तय माना जा रहा है। उपायुक्त राजेश्वरी ने कहा कि इस मामले में दोनों के विरुद्ध उचित कार्रवाई के लिए विभाग को अनुशंसा प्रेषित किया गया है। विभाग से आदेश प्राप्त होते ही कार्रवाई की जाएगी।
कोडरमा में संक्रमण से एक की मौत, चौबीस एक्टिव केस। कोडरमा सदर अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती एक युवक की मौत के बाद जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। खबरों के अनुसार युवक अपना घर भी गया था। कोडरमा में शनिवार को ग्यारह नए मामले मिलने के बाद कुल चौबीस एक्टिव केस हो चुका है। अर्जुन मुंडा ने Hemant Soren से फोन पर की बात। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने जमशेदपुर में औद्योगिक गतिविधि प्रारंभ करने की मांग को लेकर मुख्यमंत्री Hemant Soren से फोन पर बात की। उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि मुख्यमंत्री Hemant Soren से जमशेदपुर में औद्योगिक गतिविधियों को प्रारंभ करने के संदर्भ में बात हुई। शिक्षकों का वेतन देने की मांग। सरकारी स्कूलों के शिक्षकों का छः सात माह का बकाया वेतन देने की मांग को लेकर प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने चिंता जताते हुए जल्द से जल्द वेतन भुगतान करने की मांग की है। कमेटी के प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे ने कहा कि लंबे समय से सरकारी स्कूलों के शिक्षकों का वेतन नहीं मिलने से हजारों परिवारों के समक्ष संकट की स्थिति उत्पन्न होगी। खादगढ़ा सब्जी बाजार में सोशल डिस्टेंसिंग नहीं। रातू रोड खादगढ़ा सब्जी बाजार में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किसी भी दिन नहीं हो पा रही है। यहाँ सब्जी बाजार में ना तो कोई सोशल डिस्टेंसिंग को मानता है और न ही दुकानदार इसका ख्याल रखते हैं। सभी दुकानें सटी रहती है। प्रवासी मजदूर जो घर लौटना चाहते हैं अपना नज़दीकी रेलवे स्टेशन से टिकट बुकिंग करा सकते हैं। वैसे मजदूर जिनके पास पैसा नहीं है वे पंजीकरण का सूचना आने का इंतजार करें। स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जा रहा है। आपको जल्द झारखंड लाया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.